Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, बिग बॉस के घर के अंदर जैसे ही हुई अब्दू की एंट्री, वैसे ही nimrit हुई घर में अकेली। और अकेले होने के बाद फिर किया nimrit ने priyanka पर वार। क्या कुछ हुआ है, चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में Telly Talkies की। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर nimrit Kaur Ahluwalia अब अकेली पड़ चुकी हैं। nimrit की दोस्ती शिव, अब्दू, स्टैन से और साजिद से धीरे-धीरे हल्की हो रही है। तभी तो सुबह-सुबह nimrit Kaur Ahluwalia सृजिता के साथ बैठकर गार्डन एरिया में आंसू बहाती हुई नजर आई, रोती हुई नजर आई, ये कहती हुई नजर आई कि इस घर के अंदर कोई भी मेरा नहीं है। और सृजिता, तू एक बात बता मुझे, तू क्यों priyanka से मदद मांग रही है? तू क्यों अकेली है तो priyanka के पास जा रही है? यहाँ पर सृजिता अपनी और सौंदर्या की लड़ाई nimrit को बता रही होती है और priyanka की तारीफ कर रही होती है कि मैं अकेली थी तो priyanka ने मुझे समझाया और उसने मुझे बहुत ही बैलेंस्ड एडवाइस दी। ऐसे में nimrit कहती है कि वो क्या बैलेंस्ड एडवाइस देगी, उसका तो खुद इस घर के अंदर कोई भी दोस्त नहीं है और मैं तो अब इंतजार कर रही हूँ कि कब वो इस घर से जाएगी। यहाँ पर सृजिता कहती हैं कि वो इस घर से नहीं जाने वाली है nimrit, she is playing very strong. ऐसे में nimrit कहती हैं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने तो तब भी इस बार उसी को नॉमिनेट किया, आज नहीं तो कल कभी तो जनता देखेगी कि किस तरह से वो बाकी लोगों के साथ यहाँ पर बुरा व्यवहार कर रही है। लेकिन nimrit यहाँ पर अपना भी दर्द बताती हुई सृजिता को नजर आती हैं और कहती हैं कि सृजिता, अब्दू के आने के बाद मेरे दोस्त मुझसे दूर होते जा रहे हैं और इस घर के अंदर अब मुझे अकेलापन महसूस होने लगा है। पता नहीं आने वाले सात हफ्ते इस घर में कैसे बीतेंगे मेरे। वेल दोस्तों, क्या कहेंगे आप? क्या आपको लग रहा है कि nimrit को अब धीरे-धीरे उसके कर्मों की सजा मिल रही है? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।